Hello everyone, welcome back to my channel study with Deepa Saini. और आज की क्लास में हम अपने 50 क्वेश्चंस करेंगे और ये जो 50 क्वेश्चंस है आपके टीजीटी और पीजीटी लेवल, अगर एसएसटी टीजीटी की बात करें और पीजीटी GEOGRAPHY की बात करें तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और पिछले एग्जाम्स में ये काफ़ी क्वेश्चंस रिपीटेड हैं इनमें से, तो ध्यान से देखना और हर एक क्वेश्चन को अच्छे से करना। तो स्टार्ट करते हैं अपनी क्वेश्चंस वाली सीरीज़। फर्स्ट क्वेश्चन इज, कुहासा निम्न में से किसके द्वारा बनता है? सूखी बर्फ़ के कारण, निम्न तापमान पर बर्फ़ के कारण, निम्न तापमान पर जलवाष्प के कारण या ठोस रूप में कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण। तो किसके कारण बनता है कुहासा? जब तापमान कम होता है, जब वो छोटे-छोटे जलवाष्प हवा में उड़ते हैं, तब आपका कुहासा यानी कोहरा पड़ता है। सर्दियाँ आ रही हैं, पत-, आप सबको पता है, आप सब देखते होंगे मॉर्निंग में कुहासे को, कोहरे को, कोहरे से ज़्यादा भयंकर कुहासा होता है, ठीक है। जब बिल्कुल कुछ भी ना दिखे हमें दो बीस मीटर तक का भी, तब उसे बोलते हैं कुहासा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थल समीर और समुद्र समीर बनने का कारण बताइए। थल समीर, समीर का मीनिंग होता है हवा, चालन, संवहन, विकिरण और ज्वार भाटा। तो संवहन की जो क्रिया होती है उसी की वजह से आपकी थल समीर यानी जमीन पर चलने वाली हवा और समुद्र के ऊपर चलने वाली हवाएं बनती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज थर्ड, निलंबी घाटी निम्न में से किसकी क्रिया द्वारा बनती है? निलंबी, नीलंबी घाटी ये फीचर्स होते हैं, अ, हिमनदी कुछ अलग फीचर्स बनाती है, नदियाँ अलग बनाती है, समुद्र अलग बनाती है, पवनें अलग बनाती हैं। टीजीटी वाले टेंशन ना लो, इतना डीपली आपके में नहीं आता, पर पीजीटी के लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, ठीक है, क्योंकि ये बार बार पूछे जाते हैं। तो हिमनदी, हिमनदी बनाती है नीलंबी घाटियाँ। Next question, question number four, निम्न में से वह कोयले का कौन सा प्रकार है जिसमें नब्बे प्रतिशत से भी अधिक कार्बन होता है? तो कोयले के टाइप मैंने टीजीटी, अ, और पीजीटी दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरह करके जाना। एंथ्रासाइट जो कोयला होता है, सीधा आंसर बता देती हूँ, एंथ्रासाइट कोयला जिसमें नब्बे प्रतिशत से भी अधिक कार्बन का अंश होता है, ठीक है। सेकंड नंबर पर आपका लिग्नाइट आता है, बिटुमिनस आता है, थर्ड पर लिग्नाइट आता है और पिट लास्ट में आता है। तो ये सीक्वेंस में ही दिए हुए हैं, तो आंसर रहेगा एंथ्रासाइट कोयला। क्वेश्चन नंबर फाइव इज, चीनी सागर के उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को किस नाम से जाना जाता है? प्रभंजन, टोर्नेडो, टाइफून और चक्रपवन। आप एक बात समझ लेना, जो भी, आ, चीनी सागर में जैसे टाइफून के नाम से जानते हैं, भारत में साइक्लोन के नाम से, चक्रवात के नाम से जाना जाता है, अमेरिका में, अमेरिका में आपका, अमेरिका में जानते हैं जैसे हरिकेन के नाम से, हरिकेन अमेरिका में हरिकेन के नाम से जानते हैं, टोर्नेडो के नाम से जानते हैं। तो आपको ये सारे नाम है ना क्लियर होने चाहिए, ठीक है। सारे नामों को याद करके जाना, एग्जाम में काफ़ी पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, विश्व की सबसे गहरी खाई मेरियाना खाई कहाँ स्थित है? तो, अ, ऑप्शन है आपके हिंद महासागर में, अटलांटिक महासागर में, आर्कटिक महासागर में और प्रशांत पैसिफिक महासागर में। तो आंसर रहेगा आपका प्रशांत पैसिफिक महासागर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से वह सागर कौन सा है जो भूबद्ध है? यानी भूबद्ध का मीनिंग क्या होता है कि जो हम पूरी तरह से भूमि के द्वारा घिरा हुआ है। तो सागर के नाम है तिमोर सागर, अरापुरा सागर, ग्रीनलैंड सागर या अरल सागर, ठीक है। तो आंसर इज रहेगा अरल सागर। अरल कह लो, अरब, अरब सागर आएगा यहाँ, ये थोड़ी मिस प्रिंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, व्यापारिक पवनें कहाँ से चलती है? तो टीजीटी पीजीटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। व्यापारिक पवनें विषुवत निम्न दाब से चलती है, ध्रुवीय उच्च दाब से चलती है, उपोष्ण उच्च दाब से या अधो ध्रुवीय निम्न दाब से। तो राइट आंसर रहेगा आपका विषु उपोष्ण उच्च दाब से। कहाँ से? उपोष्ण उच्च दाब से चलना स्टार्ट होती हैं ये, और चलती कहाँ की ओर है व्यापारिक पवनें आपकी? ठीक है, तो उपोष्ण उच्च वायु उच्च वायु दाब से चलना स्टार्ट होती हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, संवहनीय वर्षा कहाँ होती है? ऑप्शन इज विषुवतीय क्षेत्र में, शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में या ध्रुवीय क्षेत्र में। तो संवहनीय वर्षा सबसे अधिक भूमध्य रेखा के आसपास होती है, तो आंसर रहेगा विषुवतीय क्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर टेन इज निम्न में से वह कौन सा सागर है, वह कौन सा, निम्न में से वह कौन सा सागर है जो भूबद्ध है, यानी वही आ गया भूमिबद्ध, यानी रिपीटेड क्वेश्चन है। लाल सागर, तिमोर सागर, उत्तरी सागर, अरल सागर। तो आंसर इज वही रहेगा आपका अरल सागर। क्वेश्चन नंबर इलेवन इज विषुवतीय प्रदेशों में गर्म और शुष्क जलवायु होती है, गर्म और आर्द्र जलवायु होती है, गीली और तूफानी जलवायु होती है या सामान्य सुहानी जलवायु होती है। तो विषुवतीय क्षेत्रों में गर्मी तो होती ही है, उसके साथ दोपहर के बाद बहुत वर्षा भी होती है, तो जलवायु कैसी होगी वहाँ की? आर्द्र। तो गर्म और आर्द्र जलवायु होती है विषुवतीय यानी भूमध्य रेखीय प्रदेशों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इज ट्वेल्व, जब वायुदाब मापी का पाठ्यांक यानी उसका जो पारा है वो अचानक गिर जाए तो वह किस बात का संकेत है? ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछा जा चुका है आपका, Hssc का, Ssc में, Hssc में काफ़ी पूछा जाता है ये क्वेश्चन। जब पारा एकदम नीचे गिर जाए तो किस बात का संकेत है? टेट एग्जाम में भी ये क्वेश्चन बहुत आता है, तो याद रखना वो आपका किसका संकेत है? तूफानों का। किसका? तूफान का। जब पारा एकदम नीचे गिर जाएगा तो तूफान आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, वह स्थान कौन सा है जहाँ खारा जल और स्वच्छ जल दोनों का मिश्रण होता रहता है? ऑप्शन इज ज्वारनद मुख, एक्चुरी, डेल्टा, गल्फ या खाड़ी। तो आंसर रहेगा ज्वारनद मुख। ज्वारनद मुख क्या भाई? जहाँ खारा जल, ये ज्वारनद मुख समुद्र के किनारे होते हैं और आपकी नर्मदा और ताप्ती नदियाँ भारत में ऐसी हैं जो डेल्टा नहीं बनाती, ज्वारनद मुख बनाती हैं। यानी इन नदियों का ताज़ा पानी, मीठा पानी और किससे? समुद्र के खारे पानी से मिलता है, तो ये क्या बनाती हैं? ज्वारनद मुख बनाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, छत्रक शैल विशिष्ट प्रकार की भू आकृतियाँ हैं जो, मैं फिर से कहूँगी ये पीजीटी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टीजीटी वाले अवॉइड करना। छत्रक शैल विशिष्ट प्रकार की भू आकृतियां हैं जो ऑप्शन इज नदी घाटियों में दिखाई देती है, पर्वत शिखरों पर दिखाई देती है, तटीय क्षेत्रों में दिखाई देती है या मरुस्थलों में दिखाई देती है। तो जो छत्रक होती है वो आपकी मरुस्थलों में दिखाई देती है, पवन के द्वारा बनाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, विषुवतीय शब्द किसका घोतिक है, किसका घोतक है? ऑप्शन इज पृथ्वी जिस पथ पर सूर्य के चारों ओर घूमती है। सेकंड ऑप्शन पृथ्वी का अक्ष जिसके गिर्द वह घूमती है। थर्ड इज जब दिन और रात बराबर होते हैं। फोर्थ इज वह समय जब ऐसा प्रतीत होता है कि सूर्य आर्कटिक प्रदेश में चक्कर काटे जा रहा हो, किंतु क्षितिज से नहीं जाता। तो सीधा है भाई विषुवत यानी विश्व, ये क्या पूछ रहा है विश्व, विश्व मैंने इसके ऊपर वीडियो भी बनाई हुई है। विश्व किसे कहते हैं? विश्व जब आपके दिन और रात बराबर होते हैं तो जियो में उसे विश्व कहते हैं। तो ये विश्व आ रहा है, ये ते अलग से लगा दिया तो इसका आंसर वही रहेगा, जब दिन और रात, जब दिन और रात बराबर होते हैं तब आपका विषुवतीय शब्द घोतक होता है उसका। Question number sixteen is isobar. Isobar रेखाएं किन स्थानों को आपस में मिलाती हैं? ये रेखाएं काफ़ी पूछी जाती है एग्जाम में, टीजीटी पीजीटी दोनों लेवल पर। बराबर वर्षा वालों में, बराबर दाब वालों में, बराबर जनसंख्या वालों में या समुद्र तल से बराबर ऊंचाई वालों में। तो राइट इसका आंसर रहेगा बराबर दाब वालों में, ठीक है। जो समान वायु दाब वाले क्षेत्रों को मिलाती है वो होती है आपकी आइसोबार रेखाएं, isobar lines. Next question is question number seventeen, sir संसार का सबसे गहरा महासागर कौन सा है? बहुत ईजी क्वेश्चन है। ये सारे महासागर आपके अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर। तो सबको पता है हमारी पृथ्वी पर सबसे बड़ा और सबसे गहरा महासागर प्रशांत महासागर है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, समताप मंडल में ओजोन की मौजूदगी के कारण, अब ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है तो इसके कारण क्या होता है? ऑप्शन इज हाल के वर्षों में औसत भूमंडलीय तापमान बढ़ा है। सेकंड ऑप्शन प्रकाश संश्लेषण की दर बढ़ी है। थर्ड ऑप्शन पराबैंगनी किरणें पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाती। फोर्थ ऑप्शन जेट में यात्रा करने वाले लोगों को ऑक्सीजन की पूर्ति होती है। तो भाई ओजोन के कारण क्या होता है? पराबैंगनी किरणें हमारी पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाती। Right answer is C. Next question है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ब्राजील के उष्णकटिबंधीय घास स्थल को क्या कहते हैं? Option is campos, pampas, prairies, savanna. तो इसका राइट आंसर रहेगा कैम्पोस, ठीक है, right answer is campos. Next है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बेसाल्टी लावा, अगर बेसाल्टी लावा, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी, बेसाल्टी लावा कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन इज दक्कन ट्रैप में, हिमाचल प्रदेश में, सिंधु और गंगा के मैदान में या उत्तर पूर्वी पहाड़ियों में। तो ये कहाँ पाया जाता है? ये आपका बेसाल्टी लावा दक्कन ट्रैप में। राइट आंसर रहेगा क्योंकि भारत का जो दक्षिणी प्रायद्वीपीय पठार है उसमें पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, भूमध्य सा, सागरीय प्रकार की जलवायु की विशेषता है। ऑप्शन इज शुष्क ग्रीष्मकाल और आर्द्र शीतकाल, आर्द्र ग्रीष्मकाल और शुष्क शीतकाल, शुष्क ग्रीष्मकाल और शुष्क शीतकाल, आर्द्र ग्रीष्मकाल और आर्द्र शीतकाल। तो राइट आंसर रहेगा आंसर इज वन. तो जो सूखा सूखी गर्मी यानी गर्मियों में सूखा रहेगा और सर्दियों में क्या रहेगी आपकी वर्षा रहेगी। तो भूमध्य सागरीय प्रकार की जलवायु मैंने ये अपनी वीडियो में भी करवाया हुआ है, वहाँ पर सर्दियों में वर्षा होती है और गर्मियों में वर्षा नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्नोक्त अपरदन इरोजन के प्रकारों में से किसके कारण चंबल के जो खादर यानी खंड बने हैं? यह अपरदन के कुछ टाइप हैं, सेप्लेस, शीट, रील, गली, शुद्ध सरिता, अवनालिका। तो राइट आंसर रहेगा अवनालिका। अवनालिका जो है वो चंबल के खादर यानी खंड बने हुए हैं उसमें। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, शीतकाल में आपको भारत में साइबेरिया सारस कहाँ प्राय दिखाई देते हैं? सर्दियों में भाई साइबेरियाई सारस आते हैं वो कहाँ दिखाई देते हैं? सास नगरी एक्चुरी में, रणथंभौर एक्चुरी में, डाचीगाम नेशनल पार्क में या केवलादेव घाना एक्चुरी में। तो ये आपको केवलादेव घाना एक्चुरी में दिखाई देते हैं, सेक्चुरी में।
और ये कहाँ पर है? केवलादेव वाला राजस्थान, राजस्थान में, भारत के राजस्थान राज्य में है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, कोयले की निम्न किस्मों में से वाष्पशील द्रव्य का सबसे कम अनुपात किसमें है? यानी सबसे कम अनुपात का कोयला, आंसर आपका एंथ्रासाइट कोयला, क्योंकि वाष्पशील द्रव्य का ये पूछ रहा है आपकी आर्द्रता किसमें कम है, यानी एंथ्रासाइट कोयले में कार्बन का अंश नब्बे प्रतिशत है, बाकी दस प्रतिशत उसमें वाष्पशील द्रव्य का है। तो सबसे कम वाष्पशील द्रव्य की बात करें तो आपका एंथ्रासाइट कोयला, जो कि बेस्ट क्वालिटी का कोयला है। Question number twenty five is, निम्न में से किस पवन को प्रति व्यापारिक पवन कहा जाता है? तो कौन सी पवन है? चीनूक, चक्रवात, टाइफून और पश्चिमी पवन। तो कौन सी पवन है ये? पश्चिमी पवनों को प्रति व्यापारिक पवनों के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स, तुल्यकालिक कक्षा कितनी ऊंचाई पर है? छः किलोमीटर पर, एक हज़ार किलोमीटर पर, छत्तीस सौ किलोमीटर पर और छत्तीस हज़ार किलोमीटर पर। तो राइट आंसर रहेगा छत्तीस हज़ार किलोमीटर, ठीक है। ये जो तुल्यकालिक कक्षा, यहाँ पर आपकी जो मैन मेड सैटेलाइट भी छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर ही स्थापित किए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन, सूर्य के चारों ओर घरों की जो कक्षाएं हैं वो कैसी हो सकती हैं? दीर्घवृत्तीय या परवलयिक, परवलयिक और अति परवलयिक, वृत्तीय और परवलयिक, वृत्तीय या दीर्घवृत्तीय। तो सूर्य के चारों ओर जो ग्रह की कक्षाएं हैं वो कैसी हैं? दीर्घवृत्तीय और परवलयिक। मैंने पहले भी बताया जब सूर्य ग्रह है सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्ताकार पथ पर चक्कर लगाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट, अधिनव तारा यानी सुपरनोवा क्या है? ये एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा गया था, सुपरनोवा क्या है? एक ब्लैक होल है, एक मरणासन तारा है, एक क्षुद्र ग्रह है, एक धूमकेतु है। एक मरणासन तारा है, ठीक है, एक मरणासन तारा, ध्यान रखना, सुपरनोवा या अधिनव तारा भी जिसे कहते हैं, एक मरणासन तारा है। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन, आइसोनेफ शब्द का घोतक है। आइसोनेफ क्या है? मेघमयता, लवणता, वर्षा, दाब। तो क्या है? मेघमयता। जब मेघ को दर्शाया जाता है तो उसे आइसोनोफ कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन थर्टी इज, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सबको पता है, सहारा है, गोबी है, थार है या टाकला माकन है। तो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा मरुस्थल है, कहाँ पर है भाई? ये अफ्रीका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, जलवायु अत्युग्र है, वर्षा अल्प है और लोग खाना बदोश जमाखोर हुआ करते थे, यह कथन किस प्रदेश के लिए सही है? अफ्रीकी सवाना के लिए, मध्य एशियाई स्टेपीज के लिए, साइबेरियाई टुंड्रा के लिए या उत्तरी अमेरिकी प्रेरीज के लिए? तो किसके लिए? साइबेरियाई जो टुंड्रा है वहाँ जलवायु अति उग्र है, वर्षा अल्पज्ञ है और लोग खाना बदोश जमाखोर हुआ करते थे, तो साइबेरियाई टुंड्रा में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, रेडियो तरंगों का परावर्तन करने वाली वायुमंडलीय परत को क्या कहते हैं? रिपीटेड क्वेश्चन और एग्जाम में बहुत पूछा जाता है कि भाई रेडियो तरंगे वायुमंडल की किस परत में पाए जाते हैं। कई बार ऐसे घुमा फिरा के यानी क्वेश्चन वही होते हैं। ऑप्शन इज ओजोन मंडल, आयन मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल। तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका इसका राइट आंसर रहेगा आयन मंडल। राइट आंसर इज आयन मंडल। देखो ओजोन मंडल जिसमें ओजोन गैस पाई जाती है, समताप मंडल जिसमें ओजोन गैस पाई जाती है। ये ओजोन मंडल कुछ अलग नहीं होता, समताप मंडल का ही दूसरा नाम होता है ओजोन मंडल। मध्य मंडल जिसमें आपकी अलग क्वालिटी है, जिसका टेम्परेचर आपका लो धीरे धीरे हाई ना लो हो जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर रहेगा रेडियो तरंगों का परावर्तन करने वाली वायुमंडलीय परत को आयन मंडल के नाम से जाना जाता है। ओ ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, थर्टी थ्री, पृथ्वी का सबसे गहरा पृष्ठ गर्त कौन सा है? सरफेस डिप्रेशन कौन सा है? कुरिल खाई, मेरियाना खाई, टोंगा कार्मेडेक खाई और बेंटले अधोहिमानी खाई। तो मैंने बहुत बार बताया है मेरियाना खाई जो कि आपकी किस महासागर में है, जो कि आपके प्रशांत महासागर में है। प्रशांत विश्व का सबसे गहरा और सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर में है मेरियाना ट्रेंच यानी मेरियाना खाई, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन इज थर्टी फोर, शेल का कायांतरण किस प्रकार की सेल शैल में होता है? तो शेल यानी रूपांतरित चट्टानों का टाइप पूछा हुआ है, ग्रेफाइट में होता है, नाइस में होता है, मार्बल में होता है या स्लेट में होता है। तो शेल अपना रूप जब बदलती है तो स्लेट बन जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, उष्ण मरुस्थल कहाँ पाए जाते हैं? कर्क और मकर रेखा के बीच में, कर्क और मकर रेखा के पश्चिमी उपांतों पर, विषुवत रेखा के निकट या महाद्वीपों के मध्य में। तो कहाँ कर्क रेखा और मकर रेखा के पश्चिमी किनारों पर पाए जाते हैं हमेशा मरुस्थल, याद रखना मरुस्थल हमेशा पश्चिमी किनारों पर पाए जाते हैं कर्क और मकर रेखा के। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, उत्तरी गोलार्ध की अपेक्षा दक्षिणी गोलार्ध में शीतकाल अधिक सख्त क्यों होता है? क्योंकि उत्तरी गोलार्ध में पृथ्वी सूर्य की ओर झुकी हुई है, उत्तरी गोलार्ध को सूर्य का प्रकाश अधिक मिलता है, दक्षिणी गोलार्ध में पलावी हिम शैल की सक्रियता अधिक है या दक्षिणी गोलार्ध में आबादी कम है। तो इसका राइट आंसर जो रहेगा उत्तरी गोलार्ध को सूर्य का प्रकाश अधिक मिलता है, इसलिए वहाँ दक्षिणी गोलार्ध में शीतकाल अधिक सख्त है और उत्तरी गोलार्ध में कम सख्त है, ठीक है। नेक्स्ट है question number thirty seven, Duncan passage निम्न में से किसके बीच है? डंकन पास कह लो या डंकन पैसेज कह लो, बोथ आर सेम. दक्षिणी या लिटिल अंडमान, उत्तरी या दक्षिणी अंडमान, उत्तरी या मध्य अंडमान और अंडमान और निकोबार। ये मैंने पूरा डिटेल में करवाए हैं, चैनल्स बोलते हैं इनको, चैनल्स ऑफ इंडिया, मेरी वीडियो भी है, आप वहाँ जाके अच्छी तरह देख भी सकते हैं इनको। इसका राइट आंसर रहेगा दक्षिणी और लिटिल अंडमान के बीच है डंकन पास। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, किस क्षेत्र में अधिकांश मौसम संबंधी गतिविधियां होती हैं? आयन मंडल में, क्षोभ मंडल में, समताप मंडल में, भूप सीमों में। तो भाई सबसे इजी क्वेश्चन और हर बार एग्जाम में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। जो क्षोभ मंडल है इसमें सबसे अधिक मौसम संबंधी सारी घटनाएं, आपका आंधी का आना, बारिश का आना, तूफान का आना, ठीक है, आपके बादलों का बनना, सारी की सारी घटनाएं क्षोभ मंडल में घटित होती हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, यूएसए में कोलोराडो निम्न में से किस भू आकृति के लिए प्रसिद्ध है? कोलोराडो भव्य ग्रैंड दर्रा है, भव्य ग्रैंड ग्रहर है, विशाल घाटी है या विशाल बेसिन है? तो कोलोराडो भव्य ग्रैंड दर्रा है, ठीक है, दर्रा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी, वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन निम्न में से किसके कारण होते हैं? वही आ गया रिपीटेड क्वेश्चन, देखो थोड़ा बदल दिया, दैनिक मौसम परिवर्तन पूछा गया, आंसर आपका वही रहेगा क्षोभ मंडल, ठीक है, क्योंकि मौसम परिवर्तन वर्ड आ जाए और लेयर दी हुई हो तो आंख मीच के क्षोभ मंडल आंसर कर देना। Question number forty one, marble किसका कायांतरित रूप है? मार्बल भाई कौन सी बदलती है जब आपका मार्बल बनता है? तो चूना पत्थर, चूना पत्थर बदल के मार्बल बनता है, यानी संगमरमर बनता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, उद्योगों का कौन सा समूह कच्ची सामग्रियों के स्रोतों के निकट स्थित होने के कारण परिवहन व्यय में सबसे अधिक बचत करता है? लोह और इस्पात, एल्यूमिनियम और सीमेंट, लोहा इस्पात या चीनी सूती वस्त्र, भारी मशीनरी या सीमेंट चीनी, लोहा और इस्पात या सीमेंट रेशम। तो राइट आंसर रहेगा लोहा और इस्पात, एल्यूमिनियम और सीमेंट, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, पश्चिमी राजस्थान में बालू के टीले बनाने के लिए निम्न में से कौन सी प्रक्रिया उत्तरदायी है? पवन द्वारा अपरदन ज़्यादा होता है या जल द्वारा या पवन द्वारा निक्षेपण ज़्यादा है, यांत्रिक अपक्षय ज़्यादा? तो राइट आंसर रहेगा निक्षेपण। निक्षेपण कहते हैं भाई जब हवा जमा कर देती है, ठीक है। अपरदन होता है वो उड़ा के ले गई अपने साथ मिट्टी को, निक्षेपण होता है जो वो मिट्टी उड़ा के लाई उसने वो इकट्ठी कर दी, तो जब मिट्टी इकट्ठी करेगी तभी तो बालू के टिब्बे बनेंगे, ठीक है। राइट आंसर इज पवन द्वारा निक्षेपण। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, पृथ्वी पर आने वाले सौर विकिरण को क्या कहते हैं? विकिरण ऊर्जा, सूर्य तपन, धूप या पार्थिव विकिरण। तो इसको क्या कहेंगे? धूप। हम क्या कहते हैं भाई, पृथ्वी पर जो हमें सूर्य से आने वाला जो विकिरण मिलता है उसे धूप। वैसे यहाँ ऑप्शन में सौर विकिरण नहीं है, अगर सौर विकिरण ऑप्शन में होता तो आप उसे राइट करते। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, ओलावृष्टि का क्या कारण है? द्रवण, संवहन, ऊर्ध्वपातन या हिमकरण। हिमीकरण ओलावृष्टि का कारण होता है। हिमीकरण क्या, जब वर्षा आपकी अधिक ऊंचाई पर चली जाए, वर्षा की बूंदें, और वहाँ तापमान कम होने के कारण वो जो वर्षा की बूंदें हैं वो जम जाती हैं, ठीक है, और वो जम जमी हुई जब बूंद नीचे पड़ती है तो हम उसे ओला कहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, सूर्य का पृष्ठीय तापमान आंका गया है, कितना है पृष्ठीय तापमान? छः हज़ार डिग्री सेल्सियस, बारह हज़ार, अठारह हज़ार या चौबीस हज़ार। तो छः हज़ार डिग्री सेल्सियस है सूर्य का पृष्ठीय तापमान, यानी सूर्य की सबसे भारी सतह का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस। निम्न में से किस ग्रह का कोई भी चांद नहीं है? मंगल का, नेपच्यून का, बुध का या प्लूटो का? तो किसका भाई कोई भी चांद नहीं है? देखो नेपच्यून, बुध, मंगल की बात करें दो हैं, नेपच्यून के भी काफ़ी हैं। अब प्लूटो तो आपका अब कोई ग्रह ही नहीं रहा है। बुध का कोई भी चांद नहीं है, याद रखना बुध का एक भी चांद नहीं है, एक भी सैटेलाइट नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी आनति पर घूमती है? साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े बाईस डिग्री, साढ़े इक्कीस डिग्री, बीस डिग्री। इजी क्वेश्चन और रिपीटेड क्वेश्चन, साढ़े तेईस डिग्री पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, डोलोमाइट है अवसादी शैल, वितलीय शैल, आग्नेय शैल, कायांतरित शैल। तो क्या है डोलोमाइट? एक अवसादी शैल है। क्या है? अवसादी शैल है। नेक्स्ट है एल नीनो है। क्या है एल नीनो? उष्ण समुद्री धारा है, समुद्री तूफान है, उष्ण कटिबंधीय विक्षेप है या टाइफून का दूसरा नाम है। तो क्या है एल नीनो?
उष्ण समुद्री धारा है। तो यहाँ पर आज की वीडियो के आपके 50 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। तो और आई थिंक आपको ये क्वेश्चंस पसंद आए होंगे, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो अच्छी तरह से इनको रीड करके जाना जब भी आपको ये एग्ज़ाम देने जाओ। तो बताना आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, लाइक कर देना, अच्छी लगे तो शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को ऐसे क्वेश्चंस अगर आपको आगे भी चाहिए तो। तब तक के लिए bye bye, have a nice day.